हलो मैं हूँ शालनी उबलीकर और मेरी चैनल में आप सकता बहुत-बहुत स्वागत है बच्चों ने अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है और बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छा कि आप लोगों ने और आज मैं एक्स्पेंड कर रही हूँ आप लोगों को शिव छत्रपती स्टैंडर्ड फोर इसमें मैंने जो फर्स्ट लेसन एक्स्पेंड किया हुआ है आज आप पहली बार मेरे चैनल देख रहे है और अभी तक आपनी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा-फट सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंकि अभी जो इसमें और आंसर आज आपको देने वाली हूँ तो यह वीडियो देखने के पहले आप लोग प्लीज सब्सक्राइब यह जो मैंने एक्स्प्लेन किया हुआ है लेसन पूरा यह पहले वीडियो देखिएगा उसके बात ही जो फिल इन देखिए तो ही आप लोग को पता चले तो यहाँ पर आप लोगों को फिल इन दे ब्लैंक्स दिया हुआ है और यहाँ पर आप्शन दिये हुए है तीन तो उसमें का सही आप्शन चुन कर आप लोगों को लिखना है ओके A. The time in which Shivaji Maharaj lived was that of the dash period तो कौन से period में Shivaji Maharaj थे तो यहाँ पर आप लोगों ने तिन दिया ancient period, medieval period और modern period ancient यानि बहुत प्राचिन जमाना, medieval यानि न प्राचिन है न नया है और modern period यानि अभी यह जो हम लोग लाइफ स्टाइल अपना जी रहे है वो है modern period तो आप लोगों अभी इस लेशन में से कैसे दूदू दिये इसका answer तो यहाँ पर है उसका answer इस तरह से आपको answer धूदने है lesson में से मैं वो दिखा रही हूँ आपको ठीक है फिर भी शिवाजी महाराज established स्वराज इन डैश तो कहां पर थे शिवाजी महाराज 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 थे मध्य प्रदेश में थे या उत्तरप्रदेश में तो obviously महाराज रह में ही थे तो शिवाजी महाराज ने कहां पर स्वराज इस्टाबिश किया महाराज रही है अभी यहाँ पर है to match the pairs तो इसमें A और B दिया हुए हम लोगों को तो A है Emperor of Vijay Nagar तो वो है कृष्णदेवराया पी सुल्तान और अहमद नगर, निजाम शाह, सुल्तान और बिजापूर, आदिल शाह इसे भी जवाब यहाँ पर है यह देखें मुगल एंपरर, यह कृष्णदेवराया और विजे नगर और ये जो अहमद नगर का कौन है निजाम शाह है और आदिल शाह आफ बीजापूर है ना और ये अंडरलाइन करना आप लोग बहुत ही इंपोर्टेंट है ये कुश्चन में हमेशा आता ही है ओके तो इस तरह से ये हो गया अपना match the pair ओके अभी three write the answer in one sentence एक sentence में हम लोगों को इन सवालों के जवाब दिखने है name the king who looked after the welfare of their subjects ऐसे कौन राजा है जो अपने प्रजा की चिंटा करते थे बहुत अच्छे से प्रजा को देखते थे तो उसका जवाब है यहाँ पर दंबुगल एंपरर अकपर पहले यहाँ पर उपर दिया वाए देखो there were some kings who looked after the welfare of their subject तो कौन king थे लोग the Mughal Emperor Akbar in the north and Emperor Krishnadevaraya of Bijapur in the south and Shivaji Maharaj इस तरह से वो आंसर आप लोग लिखोगी and Shivaji Maharaj who looked after the या फिर the king who looked after the welfare of their subject ओके नाव B what noble task did Shivaji Maharaj undertake ऐसा कौन सा अच्छा पुन्य का काम Shivaji Maharaj ने अपने हाथ में दिया था उसका जवाब यहाँ परेंगे या फिर Shivaji Maharaj आंसर कैसे लिखोगी आप लोग देखो Shivaji Maharaj undertook the noble task of establishing Swaraj in Maharashtra यह है उसका जवाब और सवालों के जवाब लिखते वक्त ही आप लोगों को याद भी कर लेना है ठीक है C Who did Shivaji Maharaj fight against Shivaji Maharaj किसके खिलाफ fight कर रहे थे तो इसका जवाब भी यहाँ पर है तो He की जगे पे आप लोग लिखोगे Shivaji Maharaj Shivaji Maharaj fought against the powers that oppressed the people जो लोगों को दबा कर रखते थे and defeated them और उन्हों को उन्होंने हराया ठीक है तो He की जगे पे आप लिखोगे Shivaji Maharaj और आगे का आंसर यहाँ तक अकी अकी अब फोर find the odd man out अभी odd man out किस तरह से आप लोग find out करोगे तो आप लोगो options देते हैं कभी 3 देते हैं कभी 4 देते हैं, कभी 5 देते हैं, अब यहाँ पर इन्हों में 3 options दिये हैं, आप दोंको, उसमें का गलत word का उशा है, जो इसमें fit नहीं होता, तो वो हम लोग को find out करता है, A. स्वराज, slavery, freedom स्वराज यहने आ जाती है freedom यहने भी आ जाती है तो इसमें और वन क्या हो गया slavery, slavery यहने क्या गुलामी, इसके लिए A जो unfit word कौन सा है slavery, ओके B. people, subject, king people यहने लोग subject यहने प्रजा तो और वन क्या हो गया king यहने राजा होता है न तो इसके लिए यह urban हो गया, ओके तो इससर से जो आगे activity है वो तो आप लोगों स्कूल में बताया जाएगा तो आप उसको करने वाले उसके बात में फिर भी मैं आप लोगों पढ़के सुनाती हूँ A. Celebrate Shiv Jayanti in your class B. Present historical songs and powadas in the cultural programs held in your school तो स्कूल में अगर आपका कोई cultural program होता है तो इसमें आप लोग historical songs और जो powadas होते है न वो आप लोगो गाकर दिखाने के लिए कहा है ठीक है? चलो यह भी मैंने आप लोग को पता दिया है ओके? तो इस तरह से यह जो अपना फर्स्ट लेशन है महाराष्णा बिफोर शिवा जी इसके question और answers मैंने आप लोगों को बताए है बहुत अच्छे से और बहुत ही detail में आप लोग को मैंने explain किया होगा है I hope आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा मेरा ये video ओके? और आगे के जो लेशन है वो भी मैं आप लोग को explain करते वाली हो बहुत जल्दी ही बने रहीएगा मेरे साथ सब्सक्राब कीजिए बेल का एकन टैप कीजिए और लाइक कीजिए मेरे videos को कुछ doubt है तो आप comment box में मुझे पूर सकते है कुछ doubt नहीं है तो एक thanks तो मेरे लिए बनता ही है है ना? चलो फिर मिलते है अगली वीडियो में बहुत जल्दी stay home stay safe अपनी पढ़ाई करते रहना और entertainment भी करते रहना ओके चलो फिर बाई बाई and all the best अपनी वीडियो में बहुत जल्दी